आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, अर्थव्यवस्था को प्रोत्साहन देगी सरकार, निराशा से दूर रहे उद्योग जगत। राज्य सरकार ने उद्योग संवर्धन नीति में किया संशोधन, स्थानीय निवासियों को सत्तर फीसदी रोजगार देना अनिवार्य। केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता राज्य मंत्री ने आरोप लगाया कि नागरिकता संशोधन कानून पर झूठ और भ्रम फैला रहा है विपक्ष। और भारत श्रीलंका के बीच दूसरा टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच इंदौर में आज खेला जाएगा। अब समाचार विस्तार से। आम बजट की तैयारियों के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल देश के शीर्ष उद्योगपतियों के साथ अर्थव्यवस्था की स्थिति पर चर्चा की। बैठक में अर्थव्यवस्था को प्रोत्साहन देने और रोजगार बढ़ाने के उपायों पर विचार विमर्श किया गया। श्री मोदी ने उद्योग जगत से निराशा से दूर रहने की अपील करते हुए कहा कि वे देश के किसी भी हिस्से में काम करें, सरकार उनके साथ सहयोग करेगी। ये दशक भारतीय उद्यमियों का है और पांच लाख करोड़ डॉलर की अर्थव्यवस्था तो एक पड़ाव मात्र है, लक्ष्य इससे बड़े हैं। उन्होंने कहा कि सरकार के खिलाफ देश में भ्रम फैलाया जा रहा है और भ्रष्टाचार के खिलाफ उठाए जा रहे कदमों को उद्योग के विरूद्ध बताया जा रहा है। राज्य सरकार ने उद्योग संवर्धन नीति में संशोधन करते हुए औद्योगिक इकाइयों को अतिरिक्त सुविधाएँ देने का निर्णय लिया है। साथ ही औद्योगिक इकाइयों में प्रदेश के स्थायी निवासियों को सत्तर फीसदी रोजगार दिया जाना अनिवार्य किया है। राज्य में जीएसटी व्यवस्था लागू होने से वृहद श्रेणी के उद्योगों को देय टैक्स सहायता निरंतर दिए जाने के संबंध में प्रक्रिया का पुनर्निर्धारण किया गया है। उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए प्रदेश की नई सरकार ने औद्योगिक प्रयोजन के लिए आपसी सहमति से निजी भूमि अर्जन के लिए लैंड पूलिंग पॉलिसी भी लागू कर दी है। पन्ना जिले की उथली खदानों से प्राप्त हीरों की नीलामी हीरा कार्यालय संयुक्त कलेक्ट्रेट भवन में आज से की जाएगी। कलेक्टर कर्मवीर शर्मा ने बताया है कि ये कुल हीरों की नीलामी पूरी होने तक शासकीय अवकाश को छोड़कर चालू रहेगी। प्रतिदिन सुबह नौ बजे से लेकर ग्यारह बजे तक हीरों का निरीक्षण किया जाएगा, उसके बाद उनकी बोली लगाई जाएगी। इसमें उज्ज्वल, मैले और औद्योगिक किस्म के लगभग दो सौ इकसठ हीरे शामिल हैं, जिनका कुल वजन लगभग तीन सौ सोलह दशमलव तीन एक कैरेट है। इच्छुक बोलीदार पांच हजार रूपये की अमानत राशि जमा करके बोली में भाग ले सकते हैं।
मध्यप्रदेश उच्च न्यायालय ने पन्ना जिले की पवई विधानसभा सीट से भारतीय जनता पार्टी के विधायक प्रहलाद लोधी की सजा के स्थगन पर दो सप्ताह की बढ़ोतरी की है। गौरतलब है कि एक मामले में कोर्ट द्वारा उन्हें सजा सुनाये जाने के बाद मध्यप्रदेश विधानसभा ने उनकी सदस्यता भंग कर दी थी, जिसके बाद उन्हें बहाल कर दिया गया। केंद्र सरकार के संयुक्त सचिव आशीष श्रीवास्तव गुना जिला पहुंचे। वहां उन्होंने जिला अस्पताल में स्थित वन स्टॉप सेंटर सखी का निरीक्षण किया। उन्होंने कहा कि वन स्टॉप सेंटर सखी का मकसद यही है कि हिंसा से पीड़ित महिलाओं को एक ही छत के नीचे निर्धारित सभी सुविधाएं मिलें, उसे किसी समस्या से जूझना या परेशान नहीं होना पड़े। वहीं श्री श्रीवास्तव ने शासकीय हाईस्कूल बरखेड़ा हाट आरोन और बरखेड़ा हाट आंगनबाड़ी केंद्र का भी निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने छात्रों से चर्चा कर शैक्षणिक गतिविधियों, परीक्षा और स्वच्छता संबंधी जानकारी हासिल की।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
समाचारों में एक बार फिर स्वागत है। शिवपुरी जिले में भारतीय जनता पार्टी द्वारा नागरिकता संशोधन कानून को लेकर आज जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। इसके तहत प्रबुद्धजनों की बैठक होगी, जिसमें भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और सांसद प्रभात झा भाग लेंगे। वहीं भिंड जिले में कल हुए कार्यक्रम में केंद्रीय सामाजिक न्याय राज्य मंत्री चौधरी कृष्णपाल सिंह गुर्जर शामिल हुए। उन्होंने कहा कि नागरिकता संशोधन अधिनियम के बारे में कांग्रेस समेत विपक्षी दल झूठ के आधार पर देश में भ्रम फैलाकर अराजकता का माहौल पैदा कर रहे हैं, वो निंदनीय है। हिन्दुस्तान में अल्पसंख्यकों को पूरी सुरक्षा प्रदान की गई है। इस विधेयक का उद्देश्य देश में रह रहे किसी भी धर्म संप्रदाय की नागरिकता को समाप्त करना नहीं, बल्कि पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में प्रताड़ित हिन्दुओं समेत अन्य अल्पसंख्यकों को नागरिकता प्रदान करना है। एक अन्य कार्यक्रम अनूपपुर जिले में आयोजित किया गया, जहां सतना सांसद गणेश सिंह ने कहा कि नागरिकता संशोधन कानून सीएए किसी की भी नागरिकता नहीं छीनेगा। सर्द हवाओं और कोहरे के कारण प्रदेश के ज्यादातर जिलों में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। शिवपुरी और बैतूल शहर सबसे ठंडे रहे। यहां कल रात का तापमान चार डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड हुआ, जो देश के मैदानी इलाकों में सबसे कम है। दोनों शहर कल से शीतलहर की चपेट में हैं। वहीं ग्वालियर चंबल संभाग में घने कोहरे के चलते दिल्ली से आने वाली सभी ट्रेन दो से पांच घंटे तक की देरी से चल रही हैं। प्रदेश के लगभग तीस जिलों में तापमान दस डिग्री से कम है। प्रदेश के सत्तर से अस्सी फीसदी स्थानों पर रात का पारा दस डिग्री से नीचे रहा। वहीं कल राजधानी भोपाल में सुबह मामूली कोहरा रहा, लेकिन दिन भर गुनगुनी धूप से लोगों को ठंड से कुछ राहत मिली। मौसम विभाग के अनुसार नौ और दस जनवरी को भोपाल, ग्वालियर सहित कई स्थानों पर गरज चमक के साथ बारिश होने का अनुमान है। पूर्वी मध्यप्रदेश में ओलावृष्टि भी हो सकती है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी द्वारा असहयोग आंदोलन के सिलसिले में की गई छिंदवाड़ा यात्रा के सौ साल पूरे होने के उपलक्ष्य में कल छिंदवाड़ा में आयोजन किया गया। मुख्यमंत्री कमलनाथ की उपस्थिति में पच्चीस हजार स्कूली बच्चों ने उनका प्रिय भजन वैष्णव जन तो तेने कहिए गाकर विश्व रिकॉर्ड बनाया। Golden book of world record के south Asia head Alok Kumar ने मुख्यमंत्री को इस रिकॉर्ड का प्रमाण पत्र प्रदान किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि भारत की विभिन्नता में एकता की ताकत के साथ अगर हमारे सामाजिक और पारिवारिक मूल्य सुरक्षित नहीं होंगे तो भारत का भविष्य खतरे में पड़ जाएगा। इससे पहले मुख्यमंत्री ने छिंदवाड़ा के पाठाढाना चंदन गांव में आदर्श गौशाला का लोकार्पण भी किया। एक दशमलव तीन एक हेक्टेयर क्षेत्र में बनाई गई गौशाला में एक सौ पचास गौवंश रखने की क्षमता है। भारत और श्रीलंका के बीच तीन मैचों की श्रृंखला का दूसरा टी ट्वेंटी मैच आज इंदौर के होलकर स्टेडियम में शाम सात बजे से खेला जाएगा। गुवाहाटी में श्रृंखला का पहला मैच बारिश और गीली पिच के कारण रद्द हो गया था। ऐसे में दोनों ही टीम इस मुकाबले को जीतकर बढ़त लेना चाहेंगी। स्टेडियम की सुरक्षा के लिए पंद्रह सौ से अधिक जवानों का बल तैनात किया गया है। पेश है हमारे इंदौर संवाददाता की एक रिपोर्ट।
इंदौर का होलकर स्टेडियम टीम इंडिया के लिए हमेशा से भाग्यशाली रहा है। उसने अब तक यहाँ खेले गए सभी फॉर्मेट के आठ मैच जीते हैं। भारत ने इस मैदान पर खेले गए दो टेस्ट, पाँच एक दिवसीय और एकमात्र टी ट्वेंटी मैच जीता है। यह टी ट्वेंटी मैच 2017 में श्रीलंका के खिलाफ था, जिसमें भारत ने अट्ठासी रनों से जीत हासिल की थी। ऐसे में निश्चित तौर से टीम इंडिया विराट कोहली के नेतृत्व में ये मैच जीतकर अपना ये रिकॉर्ड बरकरार रखना चाहेगी। प्रादेशिक समाचार के लिए इंदौर से मैं मनिंद्र कुमार दुबे।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। उमरिया जिले की पाली नगर पालिका में स्वच्छता अभियान को सफल बनाने के लिए मेरा घर मेरा मध्यप्रदेश नामक अभियान संचालित किया गया। मंडला कलेक्टर डॉक्टर जगदीश चंद्र ने कहा है कि खाद और केरोसिन की कालाबाजारी रोकने के लिए सख्त कार्रवाई की जाएगी। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 तिमाही रैंकिंग में नगरपालिका झाबुआ प्रदेश में पांचवें स्थान पर आया है। मुख्य नगरपालिका अधिकारी ने ये जानकारी दी। दिल्ली विधानसभा की सभी सत्तर सीटों के लिए आठ फरवरी को मतदान कराया जाएगा और मतगणना ग्यारह फरवरी को होगी।
गांधीवादी विचारक, फिल्मी गीतकार और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता स्वर्गीय विट्ठल भाई पटेल के बेटे संजय भाई पटेल का कल सागर में निधन हो गया। उनका अंतिम संस्कार आज किया जाएगा। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, अर्थव्यवस्था को प्रोत्साहन देगी सरकार, निराशा से दूर रहें उद्योग जगत। राज्य सरकार ने उद्योग संवर्धन नीति में किया संशोधन, स्थानीय निवासियों को सत्तर फीसदी रोजगार देना अनिवार्य। केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता राज्य मंत्री ने आरोप लगाया कि नागरिकता संशोधन अधिनियम पर झूठ और भ्रम फैला रहा है विपक्ष। और भारत श्रीलंका के बीच दूसरा टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच इंदौर में आज खेला जाएगा। इस बुलेटिन में इतना ही। आकाशवाणी भोपाल से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए दोपहर दो बजकर तीस मिनट पर। नमस्कार।